नमस्कार, न्यूज फ्लेस में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं आज की ताजा खबर की ओर।
नागौर जिले की मेड़ता सिटी तहसील में पांच सांडों ने मिलकर सत्रह साल के लड़के पर हमला कर दिया। बेकाबू सांड लड़के को करीब एक मिनट बीस सेकंड तक रौंदते रहे। सांडों का आतंक पास में लगे सीसीटीवी में कैद हो गया। बताया जा रहा है कि सांडों के हमले से सत्रह वर्षीय जफर के शरीर पर काफी खरोच भी आई है। उसका प्राथमिक इलाज कराया गया है और वह अब स्वस्थ है। राजस्थान के नागौर के दिल को दहलाने वाला वीडियो सामने आया है। वीडियो में दिख रहा है कि पांच सांडों ने मिलकर सत्रह साल के लड़के पर हमला कर दिया। बेकाबू सांड लड़के को करीब एक मिनट तक रौंदते रहे। सांडों का आतंक पास में लगे सीसीटीवी में कैद हो गया। वहीं दोस्तों के बीच बचाव के चलते कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। दरअसल पूरा मामला नागौर जिले के मेड़ता के रेन रोड पर स्थित गरीब नवाज गेस्ट हाउस के बाहर का है। यहाँ के एक होटल में जफर पठान अपने दोस्त रेयान और मोअल के साथ खाना खाने जा रहा था। इसी बीच जफर मेड़ता की रेण रोड स्थित गरीब नवाज गेस्ट हाउस के पास पहुंचा तो सांड सड़क पर चलता हुआ आया। फिर अचानक वहां खड़े चार पांच युवकों को छोड़कर जफर पठान को निशाना बनाया। दोस्तों के बीच बचाव कर बचाई जान। इसके बाद पास में खड़े एक और सांड आ गया और दोनों ने मिलकर जफर पर हमला कर दिया। दो सांडों ने मिलकर पैरों और सींगों से जफर पर जमकर हमला किया। यह सिलसिला करीब एक मिनट बीस सेकंड चला। इस दौरान पास में खड़े जफर के दोस्तों ने बीच बचाव करने लगे। इतने में तीन और सांडों ने हमला कर दिया। मौके पर स्थानीय लोग भी पहुंच गए। आपको बताते गायों तथा सांडों के हमले से ऐसे नजारे आए दिन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन फिर भी प्रशासन इन आवारा गाय तथा सांडों पर कोई लगाम नहीं लगा रहा है। ऐसे में प्रशासन को चाहिए कि आवारा सांडों में गायों को तुरंत गौशाला पहुंचाया जाए।